हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. यहाँ पर मैं क्वेश्चन लेकर आई हूँ जनरल हिंदी के, जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल जो भर्ती होनी है उसका री एग्ज़ाम है, उसके लिए बड़े इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और तेईस से इकतीस अगस्त तक ये एग्ज़ाम है। तो इसमें देखिए, यह है निम्नलिखित विकल्पों में से विसर्ग संधि का उदाहरण इसमें बताना है। तो इसमें विसर्ग संधि का उदाहरण जो है वो है हरिश्चंद्र। अब इसमें हरिश्चंद्र विसर्ग संधि का क्यों है? क्योंकि इसमें विसर्ग आनी चाहिए, तो ये हरि ऐसे लिखेंगे आप, विसर्ग लगेंगे और यहाँ पर आप चंद्र लिखेंगे। तो इस तरह से इस ये विसर्ग यहाँ पर आ गए, तो ये जो है विसर्ग संधि का उदाहरण है। किस शब्द में एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं हो सकता? तो देखिए, अर्थ में एक करेंगे तो आर्थिक बन जाएगा, नीतिक में एक का प्रयोग करेंगे तो ये नैतिक बन जाएगा, ठीक है। आध्यात्म में एक का प्रयोग करेंगे तो ये आध्यात्मिक का बन जाएगा, क्योंकि प्रत्यय हमेशा बाद में लगता है और उस शब्द का अर्थ बदल देता है। और यहाँ पर कला में जो है एक का प्रयोग नहीं हो सकता, तो इसलिए ये जो है ऑप्शन इसका ठीक है। अगला है, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग है? उपसर्ग के बारे में पूछा है, तो देखिए कुटेव जो है उसमें कु में जो है, कु जो है वो उपसर्ग का प्रयोग है। और टेव, टेव का मतलब आप बताइएगा, ठीक है, ढूंढिएगा इसका मतलब। मैं आपको भी बता तो सकती हूँ, लेकिन यह है कि कुछ क्वेश्चन आपके ऊपर छोड़ देती हूँ। दुर्गपति में कौन सा समास है? दुर्गपति तो यानी कि दुर्गा का पति है ना, दुर्गा का पति। और जब का है तो जैसे ही का आ गया तो आपको पता है कि यहाँ पर क्या लग गए, कारक लग गए, का के की वाले संबंध वाले, तो ये तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। राजा का पुत्र, दुर्गा का पति, ये सब तत्पुरुष समास हैं। दशानन में कौन सा आ, समास है? दश हैं आनंद जिसके, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आता भी है, बहुव्रीहि समास है इसमें, बहुव्रीहि, हाँ ठीक है। फिर चौवालीस से अड़तालीस तक जो है ये गद्यांश से रिलेटेड है। गद्यांश यहाँ पर जो है मैंने पढ़ रखा है, आपको भी मैं यहाँ पर दिखा दे रही हूँ एक बार, जिससे कि आप इसे पढ़ लीजिए। भारतेंदु हरिश्चंद्र के ऊपर है पूरा। फिर यहाँ पे लिखा है भारतेंदु जी के जीवन का क्या उद्देश्य था, चवालीसवां क्वेश्चन आ गया यहाँ पे। तो उनका उद्देश्य जो था हिंदी भाषा और साहित्य की उन्नति करना था। सी इसका ऑप्शन ठीक होगा। ये पैराग्राफ सही है क्वेश्चन। भारतेंदु जी के ने अपने जीवन में क्या किया था, तो इसमें बी ऑप्शन है, हिंदी भाषा और साहित्य की उन्नति के बीज बोए थे, बी ऑप्शन ठीक है। इस प्रकार उसे सुरम्य बना दिया कि उपर्युक्त जो पंक्ति के अनुसार भारतेंदु जी किसे सुरम्य बना दिया था, तो यहाँ पर जो इसका उत्तर है वो हिंदी भाषा और साहित्य के मार्ग को सुरम्य बना दिया था। अगला है कांटों और कंकड़ों का क्या अभिप्राय है, तो मार्ग में जो रुकावटें आती हैं उससे अभिप्राय है। अड़तालीस है यहाँ पर मनोरथ का अर्थ क्या हो, मनोरम, मनोरम का अर्थ पूछा है यहाँ पर। तो मनोरम को क्या होता है, जो मन को रमता है, मन को अच्छा लगता है, वो चीज़ है, ठीक है। तो मनोरम का ये अर्थ है, यहाँ पर अपने आप ढूंढ लेंगे आप। फोर्टी नाइन जो है वो है सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो सरस्वती सम्मान जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। इसके बाद एक बात और याद रखिए, जब हिंदी के क्वेश्चन है ना तो इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, आप अपने आप लगा लीजिए साहित्य के क्षेत्र में ही दिया जाता होगा, हिंदी के क्षेत्र में, इस तरह से। पचास और इक्यावन जो है वो मुहावरे दे रखे हैं, उचित अर्थ वाले विकल्प का चयन करना है। आस्तीन का सांप का मतलब क्या होता है? आस्तीन का सांप का मतलब होता है कपटी मित्र होता है, ठीक है, सामने आपका मित्र है लेकिन पीछे आपकी बुराई करता है। इक्यावनवें क्वेश्चन पे आते हैं कि छाती पर मूंग दलना का क्या अर्थ है। यहाँ पर ये भी मुहावरा है। तो छाती पर मूंग दलने का अर्थ क्या होता है? तो इसके अंतर्गत इसका अर्थ जो होता है वो होता है कि कोई व्यक्ति हमें बहुत दुख दे रहा है। कहते हैं ना कि छाती पे मूंग दल रहे हैं तो हमें बहुत दुख दे रहे हैं। वीर पुत्र को जन्म दे देने वाली माता के लिए एक शब्द क्या है? तो उसे कहते हैं वीर प्रसु। वीर प्रसु, प्रसु माने होता है जन्म देने वाली, वीर प्रसु है। साग सब्जी खाने वाला क्या कहलाता है? तो साग सब्जी खाने वाला जो है वो शाकाहारी कहलाता है, शाकी नहीं शाकाहारी। अगला है विकार का तत्सम तद्भव बताना है। विकार का तद्भव होता है बिगाड़, कहते नहीं विकार है, इसमें कमी है, बिगड़ा हुआ है, तो ये होगा। पयोधन, पयोधन का संधि विच्छेद करना है। तो पयोधन का संधि विच्छेद में जो है इसका पया प्लस धन, और ये विसर्ग संधि है पयोधन, याद रखिएगा क्योंकि इसमें विसर्ग लग गए हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, पया प्लस धन। अगला है छप्पन और सत्तावन में क्या है, उसके लिए वाक्य दे रखा है, तो एक शब्द बताना है। पर्वत की तलहटी को क्या कहते हैं? तो पर्वत की तलहटी को हमेशा उपत्यका कहते हैं, ठीक है, घाटी मत लिख दीजिएगा, उपत्यका पर्वत की तलहटी को। घाटी जो है वो दो पर्वतों के बीच की जो खाली स्थान होता है उसको कहते हैं। कंजूसी से धन व्यय करने वाले को कृपण कहते हैं, महाकंजूस जैसे कहिए, अल्पव्ययी नहीं कहेंगे। अल्पव्ययी होता है कि कम खर्चने करने वाला अपनी ज़रूरतें सब पूरी करता है, और कंजूसी से खर्च करने वाला व्यक्ति अपनी ज़रूरतें भी पूरी नहीं करता है, उसे कृपण कहते हैं, ठीक है। हिंदी की प्रमुख पत्रिका धर्म युद्ध, धर्म युग बड़ी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड कल भी क्वेश्चन था एक वीडियो में, आप देखिएगा कि ये किसकी धर्म से आप समझ जाइएगा, ये धर्मवीर भारती की है। और भी थी सातवां घो, घोड़ा और इस तरह से इनकी बहुत सारी कलाकृतियाँ हैं। फिफ्टी नाइन है, दिए गए विकल्पों में से अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना इसमें से कौन सी है? तो है ठेठ हिंदी का ठाठ, और कल भी आई थी एक रचना इनकी। निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? तो इन्हें बोल कर देख लीजिए। अकाल आया था तो ये पुल्लिंग है, खटमल था है ना, आयोजन हुआ प्रोग्राम का, जीव थी है ना, तो ये फीमेल है, तो ये पुल्लिंग नहीं है, ऐसे आप बोल के देख लेंगे। इकसठवां है सुधी और सुधी शब्द युग्म का सही अर्थ, सुधी और सुधी दोनों ही, तो यहाँ पर होगा सुधी माने तुमने हम सुधी माने होश आ जाना, सुधी माने होता है बुद्धिमान, तो ये बी ऑप्शन होगा।
अब इसमें बासठ बा है, इस प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं और वाक्य में विशेषण शब्द की विशेषता प्रकट करता है। सुनील बहुत अच्छा निशानेबाज है, ये वाक्य है और इसमें दिए गए वाक्य में विशेषण शब्द की विशेषता प्रकट करता है, ये चुनना है। तो सुनील बहुत अच्छा निशानेबाज, बासठ बा है ये क्वेश्चन और इसका उत्तर यहाँ पर देखिए, इसमें बहुत अच्छा भी दे रखा है, बहुत दे रखा है अच्छा और निशानेबाज। तो इसके अंतर्गत बहुत जो है वो विशेषण की विशेषता प्रकट कर रहा है। अच्छा विशेषण विशेषण है और उसकी विशेषता के आगे बहुत लग गया तो ये विशेषता प्रकट प्रकट कर रहा है, ठीक है। और अच्छा जो है वो विशेषण है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द एक वचन और बहुवचन दोनों में प्रयोग हो सकता है? तो इसके अंतर्गत आप अपने आप समझ रहे होंगे, लड़का का लड़के होता है, बेटी, बेटा का बेटे, बालिकाएं, और मुनि को नहीं कह सकते, तो ये मुनि मुनि थे, मुनि था, है ना, तो दोनों में यूज़ होता है। रेखांकित सर्वनाम का प्रकार बताइए। मोहन का कुछ खो गया है, रेखांकित सर्वनाम पर कुछ बताइए। तो मोहन का कुछ खो गया है, तो यहाँ पर ये कुछ लिखा है ना, कुछ के बारे में पूछा, कुछ होगा रेखांकित इसमें। तो जब कुछ होता है या किसी लिखा होता है तो वो अनिश्चयवाचक होता है, उसका कुछ पता नहीं, कोई हो, कोई भी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, याद रखना, कोई, कुछ, किसी, तो ये सब अनिश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं, ठीक है। इसमें फिर चार विकल्प दे रखे हैं। वाक्य में काल के भेद को सही बताना है। दीपक ने खीर बन, दीपा ने खीर बनाई, दीपा ने खीर बनाई कॉमन सा है, पास्ट टेंस है ना, और पूरी तरह से ये पूर्ण भूतकाल में है, ठीक है। मैंने खाना खाया, दीपा ने खीर बनाई, तो पूरा पास्ट सेंस में भूतकाल। निषिद्ध, निषिद्ध शब्द का विलोम बताना है। निषिद्ध माने किसी चीज़ को रोक देना और विहित माने होता है वो चीज़ चलना। इसके बाद है विलोम की दृष्टि से निम्नलिखित युग्मों में से अशुद्ध बताना है कौन सा है। तो यहाँ पर जो है देखिए अग का विज्ञ होता है, अब मैंने बताया है अग का अनभिज्ञ नहीं होगा, अग का विज्ञ होता है, ठीक है। अग माने जो नहीं जानता, विज्ञ माने विद्वान, तो ये होगा। और ये दोनों तो एक ही अर्थ में होते हैं, तो इसलिए इसका ये नहीं होगा। जागृति, जागृति का सुसुप्ति सही है, जाग रहा है और ये व्यक्ति सो रहा है। कृत्रिम जो होता है आर्टिफिशियल, प्रकृति सही है, हास और वृद्धि ये सही है, लेकिन ये गलत है बी ऑप्शन, ठीक है, विलोम की दृष्टि से। कांतार बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कांतार शब्द का पर्यायवाची बताना है, तो इसमें कांतार माने जंगल होता है, विपिन माने भी जंगल होता है, तो ये देख लेना। इनमें से सरल शब्द को का इसमें जो सरल है इसका कोई विलोम नहीं है, ये बताना है। तो देखिए सरल का जो है वक्र यहाँ पर होता है और कुटिल भी होता कठिन, लेकिन विरल नहीं होता, ठीक है, विरल ये इसका ऑप्शन विलोम नहीं होगा, तो ये है। कम बोलना सेहत के लिए अच्छा होता है में कौन सा अव्यय है, ठीक है, ये अव्यय देखो कितने सारे अव्यय होते हैं, अव्यय के सब डिवीज़न भी होते हैं। तो इसमें परिमाण कम बोलना है ना, कि तुम नाप तोल कर बोलना, तो परिमाण आ गया, नाप तोल कर बोलना, नाप परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है, ठीक है। इसके बाद इकहत्तर बहत्तर है, रहीमन पानी राखी बिन पानी सब सून, ये अपने आप ही आप बता देंगे। इकहत्तर श्लेष अलंकार है, आंख बंद करके ये छोटे से पढ़ते चले आ रहे हैं। पानी, पानी के अर्थ हैं अलग अलग।
संदेशनी मधुबन कूप भरे, संदेशनी मधुबन कूप भरे में अतिशयोक्ति अलंकार है, ठीक है, इसमें अतिशयोक्ति हो रही है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज बताना है। देश में देशज, विशेष, विदेशज, तत्सम, तत्व शब्द होते हैं, तो इसमें पगड़ी जो है वो देशज शब्द है, जबकि रेल, बारूद, पटाखा ये देशज शब्द नहीं है। पगड़ी है देशज शब्द। हमारे देश में वैसे भी पगड़ी फेमस रहती है। चौहत्तरवा क्वेश्चन है कि पैमाना किस प्रकार का शब्द है। अब इसमें बताना है आपको पैमाना, तो पैमाना जो है वो विदेशज शब्द है, हमारे यहाँ नहीं है, ठीक है। पैमाना शब्द हमारे देश का नहीं है, निम, हाँ, बाहर का है। निम्नलिखित, क्योंकि हमारे यहाँ तो बहुत सारे इन्वेडर्स आए थे, अफगानिस्तान से कहीं कहीं से कहीं कहीं थे, अंग्रेज आए तो सब अपने अपने शब्दों को लेकर आए, वही पॉपुलर हो गया। निम्न निम्न में से कौन सा वाक्य भाववाच्य का उदाहरण है? तो भाववाच्य में आप इसमें बता देंगे, मैंने पहले ही कि भाववाच्य का उदाहरण क्या है, हमसे इतना काम नहीं किया जाता, ये होगा, ठीक है। भाववाच्य में मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जिसमें खुद के लिए बड़ी दया जैसी बात हो, खुद के लिए हो कि हमसे ऐसा नहीं होता, उससे ऐसे काम नहीं किया जाता, है ना, ये जो होते हैं वो भाववाच्य के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको इतने क्वेश्चन बताए और ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हुए हैं, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और कोशिश करूँगी कि आपके एग्ज़ाम तक मैं सारी आपको ये अपडेट देती रहूँ। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।